तो Rashtriya Rajput Karni Sena के अध्यक्ष sukhdev singh gogamedi की हत्या से जुड़ी एक और बड़ी खबर आप तक पहुंचा दे। राजस्थान डी जी पी को राजभवन तलब किया गया है। तो इस बाबत उन्हें तलब किया गया है। जिस तरह से दिन दहाड़े इस हत्याकांड को अंजाम दी गई है उसके बाद तलब यहां पर उन्हें किया गया है। Rashtriya Rajput Karni Sena के अध्यक्ष sukhdev singh gogamedi की हत्या कर दी गई। चार गोलियां हमलावरों की तरफ से उन पर दागी गई। राजस्थान डी जी पी को राजभवन अब इस बाबत तलब किया गया है। हालांकि पुलिस की विशेष टीम इस पूरे मामले की जांच में जुट गई है। जयपुर में पूरी तरह से नाकेबंदी कर दी गई है। जो सी सी टी वी फुटेज सामने आया है उसके आधार पर जांच आगे की जारी है। गैंगस्टर rohit godara की तरफ से जिम्मेदारी इस हत्याकांड को ले ली गई है। ये वही गैंगस्टर rohit godara है जिस पर एक लाख रुपए का इनाम है, जो कि विदेश में बैठकर अपना काला कारोबार, अपहरण और ये तमाम जो गैंगस्टर से जुड़े काल, काला कारोबार होता है वो यहां पर चलाता है। भवानी हमारे साथ मौजूद है। भवानी, एक बार फिर से आपकी तरफ रुख करेंगे, बातचीत यहां पर आपकी हो रही है, एक बार फिर से चाहेंगे आप बातचीत करें क्योंकि काफी कुछ वो खुले तौर पर कह रहे हैं कि सुरक्षा की मांग सुखदेव सिंह लगातार कर रहे थे और इसके अलावा उन्हें इस बात की पूरी आशंका थी कि कोई बड़ा हमला उन पर हो सकता है।
देखिए बिल्कुल जो यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे हैं समाज के लोग हैं, बाकी उनसे बात करते हैं। आप बताएं, क्या सरकार की एक अभी जो कहा जा रहा पोस्ट आई कि rohit godara ने हत्या की, आपको क्या लगता है?
मैं एक ही कह रहा हूं कि इन लोगों को तो फेमस होने का एक भूत चढ़ा हुआ है। कहीं कोई भी हत्या हो जाती है अपने आप जिम्मेदारी ले लेते हैं, परंतु इसके पीछे राजस्थान के लोक नेताओं का हाथ है। जिन लोगों की जातिवाद के नाम पर दुकानें चल रही थी, ये
देखिए, आक्रोश लगातार यहाँ पर करनी सेना के जो कार्यकर्ता हैं उनके भीतर जरूर दिख रहा है। भवानी के पास भी हम वापस लौटेंगे, लेकिन इस बीच करनी सेना के अध्यक्ष suraj pal ammu हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आ, सूरज जी, इस पूरे वाक्य को, इस पूरे हत्याकांड को आप पहले तो किस तरीके से देखते हैं, क्योंकि जो करनी सेना के कार्यकर्ता हैं हमारे वहां पर जो सहयोगी हैं वो मौजूद हैं, उनसे बातचीत भी कर रहे हैं, किस तरीके की ये साजिशाना हरकत है?
देखिएगा, ये कायराना हरकत है, नीच हरकत है, घिनौना अपराध है। श्री Rashtriya Rajput Karni Sena के अध्यक्ष sukhdev singh gogamedi जो मेरे मित्र थे, आज उनके घर में घुसकर जिस प्रकार से उनकी निर्मम हत्या की है, मैंने इतना बड़ा जघन्य अपराध अपने इस इस अब तक के जीवन में, सामाजिक जीवन में, राजनीतिक जीवन में नहीं देखा। मैं सीधा सीधा आरोप लगा रहा हूं अशोक गहलोत के ऊपर। अशोक गहलोत से sukhdev singh gogamedi ने तीन चार साल पहले सुरक्षा की मांग की थी, लगातार मांग की थी, राजस्थान पुलिस के डी जी पी से मांग की थी और उनको बीच में एक दो दिन के लिए सुरक्षा दी और फिर वो हटा ली गई। अशोक गहलोत, अब तो सरकार उनकी जा चुकी है, परंतु मुझे बता दें कि सुरक्षा किसके कहने से हटाई गई, क्या प्रेशर था उनके ऊपर, बता दें मुझे वो।
एक व्यक्ति सामाजिक क्षेत्र में काम करने वाला व्यक्ति है, उसकी हत्या कर रहे हो आप और उसको ऐसे करके मारेंगे आप, इस प्रकार से उसको गोलियों से उसके घर में भुनवा देंगे, क्योंकि अभी इनको मालूम है ये पॉलिटिकल हत्या भी मैं इसको बोलूंगा। लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने जो लिया है, इसी लॉरेंस बिश्नोई गैंग के खिलाफ sukhdev singh gogamedi ने,
जी सूरज जी, हाल ही में देखिए चुनाव भी संपन्न हुए हैं राजस्थान में, तो क्या आप इसको चुनावी षड्यंत्र भी मान रहे मान रहे हैं इस पूरे हत्याकांड को?
मैं निश्चित मैं निश्चित तौर पे इसलिए मान रहा हूं कि जिस प्रकार से जो ये हुआ है, क्योंकि सरकार अभी राजस्थान में अशोक गहलोत ने जिस प्रकार से वो दिया है, इस्तीफा दिया है राज्यपाल को, परंतु अभी वर्तमान में भी वो मुख्यमंत्री हैं, वही अशोक गहलोत से वही इन्होंने sukhdev singh gogamedi ने इनसे मदद मांगी थी, सुरक्षा की गुहार लगाई थी। एक मुख्यमंत्री से एक प्रदेश का नागरिक, एक सामाजिक संस्था का अध्यक्ष आपसे मदद मांग रहा है, सुरक्षा की गुहार लगा रहा है, और आप सुरक्षा देने की बजाय आप उनको नकार रहे हो, ये इससे बड़ा और अपराध क्या होगा? ये तो पॉलिटिकल।
Surajpal Ammu जी, हमारी कई बीजेपी नेताओं के साथ में बातचीत हुई है। अब उनका साफ तौर पर कहना है कि अब सत्ता की चाबी हमारे हाथ में है, अब जनता का विश्वास हमारे साथ में है, एक एक गैंगस्टर को चुन चुनकर बिल से बाहर निकाला जाएगा। बातचीत हमने यहां पर की है। आपको लगता है कि वाकई अब जो सरकार आएगी वो विश्वास आपको क्या कायम होता हुआ नजर आता है?
देखिएगा, मैं इस पे कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट देने से पहले इतना ही कहूंगा कि मैं तो सीधा सीधा जिन लोगों की सरकार थी और जिन लोगों से sukhdev singh gogamedi ने अपनी सुरक्षा की मांग की, उन लोगों ने सुरक्षा नहीं दी, इस कारण sukhdev singh gogamedi को उनके घर में घुसकर मार दिया गया। sukhdev singh gogamedi पिछले दिनों मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से, वसुंधरा राजे से और अनेकों अनेक भाजपा के नेताओं के साथ सामाजिक विषयों पर चर्चा करते थे और राजपूत समाज के लिए वो अनेकों अनेक मांग समाज के भले के लिए मांगा करते मान, मनवाया करते थे। आज उस व्यक्ति को आप लोगों ने सुरक्षा देने की बजाय आज उसको आज उसकी हालत ये कर दी कि आज मतलब उसको और उसके परिवार को अपनी जान से, उसके मित्रों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा है। और फिर सरेआम आके एक गैंगस्टर बोलता है गोदारा के हम हत्या की धमकी की वो जिम्मेदारी लेते हैं, हत्या की जिम्मेदारी लेते हैं। ये फेलियर है। सरकार, पॉलिटिकल सरकारें आती है चली जाती है, परंतु प्रशासनिक लोगों को कम से कम ये सोचना चाहिए कि आप से कोई व्यक्ति, कोई नागरिक आपसे सुरक्षा मांग रहा है और सुरक्षा देने के बजाय आप उसको नकार रहे हो।
जी
ये करनी सेना एक इतना बड़ा संगठन है, सिर्फ Rashtriya Rajput Karni Sena इतना बड़ा संगठन है और आप उसके अध्यक्ष को नकार रहे हैं, इससे बड़ा और क्या।
जी सूरज Suraj Pal Ammu जी, पूरे हत्याकांड की जिम्मेदारी यहां पर rohit godara की ओर से ली गई है, तो क्या सुखदेव सिंह जी के कोई संबंध उनके साथ थे? क्या वो जानते थे? क्योंकि एक गैंगस्टर ने इसकी जिम्मेदारी ली है, बहुत बड़ी खबर है।
मैं आपको एक विषय बता दूं, करीब तीन चार साल पहले तिरंगा एक तिरंगा झंडा यात्रा लाल चौक पर लेकर जाने का निर्णय हुआ था। मैं उस तिरंगा यात्रा की शुरुआत में जयपुर के अंदर था। जब sukhdev singh gogamedi उस तिरंगा यात्रा को लेकर यहाँ से कश्मीर के लिए रवाना हुए थे, तो रास्ते में भी लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने इनको इनके ऊपर हमला करने का प्रयास किया था, परंतु sukhdev singh gogamedi बड़ा दिलेर व्यक्ति था और ये उस समय लाल चौक पर झंडा फहराने के लिए गए। वहां पर जाकर लाल झंडा लाल चौक पर झंडा उन्होंने फहराने का प्रयास किया और झंडा फहरा कर भी आए। राज शेखावत मेरे मित्र हैं, गुजरात से, वो उनके साथ थे, परंतु उस दौरान इनको धमकी दी गई लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने। तो ये उस समय से ही लगातार अपनी सुरक्षा के लिए सरकार से प्रयासरत थे, डी जी पी राजस्थान पुलिस से और गहलोत सरकार से। मैं आपको बता रहा हूं कि ये आज का मसला नहीं है, यह मसला ये है कि इनको जानबूझकर सुरक्षा नहीं दी गई। कारण कि sukhdev singh gogamedi क्षत्रिय समाज का एक बड़ा नेता था, बड़ा नाम था। आज इन सबको मालूम था कि ये कहीं भी सरकार को किसी को भी हिलाने की ताकत रखता है। आज उसको इन लोगों ने पॉलिटिकल हत्या उसकी करा दी। गैंगस्टर्स तो धमकी पहले भी दे रहे थे, परंतु ये पॉलिटिकल हत्या भी है। अशोक गहलोत के ऊपर मैं सीधा सीधा आरोप लगा रहा हूं और कह रहा हूं, अशोक गहलोत कैमरे पे आए आपके चैनल पर और बताएं कि sukhdev singh gogamedi को सुरक्षा क्यों नहीं दी और किन के कहने से सुरक्षा वापस ली। दो दिन के लिए सुरक्षा देकर आपने वापस ले ली, क्या कारण है? कौन से किन लोगों का?
Suraj Pal Ammu जी, यानी आप साफ शब्दों में ये कहते हैं, ये साफ शब्दों में आप कह रहे हैं कि पिछली सरकार की तरफ से जिस सुरक्षा की मांग यहां पर की गई थी, जिस सुरक्षा की उम्मीद यहां पर की जा रही थी गोगामेड़ी जी के जरिए, वो उन्हें नहीं मिली, जिसकी वजह से इस हत्याकांड को अंजाम दिया गया। ये आप कह रहे हैं यहां पर।
बिल्कुल बिल्कुल निश्चित तौर पे कह रहा हूँ। पुलिस का जो चौकी है, पुलिस चौकी जो है पाँच सौ मीटर की दूरी है श्यामनगर में इनके घर से, और दो आदमी आते हैं, उनके साथ बैठते हैं, सरेआम उनको गोली मारते हैं और चेक करते हैं जिंदा है मरा है। ऐसा ऐसा जघन्य अपराध है। मुझे कहने में, मैं सच बताऊं, मेरा मन आज बहुत व्यथित है, क्योंकि आपके चैनल का बार बार, क्योंकि मैं आपके चैनल का एक पार्ट हूं, मैंने बहुत आपके चैनल पर शो किए हैं, तो मेरी ड्यूटी बनती है कि मैं अपने चैनल आपके चैनल पर अगर अपनी व्यथा रखूं, अपना दर्द रखूं। बहुत निर्मम हत्या की गई, ऐसा बड़ा अपराध मैंने अपने राजनीतिक जीवन में, सामाजिक जीवन में नहीं देखा। ये हत्या, ये तो निर्मम हत्या है, ये तो ये तो ये बस मैं कहना नहीं चाहते, गलत है। किसी बहन का भाई चला गया, किसी का बेटा चला गया, ये क्या है? ऐसे होता है क्या? प्रशासन कहाँ चला गया? प्रशासन कहाँ सो रहा था? सरकारें अदली बदली होंगी, परंतु एक व्यक्ति को घर के अंदर सरेआम ऐसे भूनोगे आप, ऐसे मारोगे?
Suraj Pal Ammu जी, अब क्योंकि सरकार वहां पर बदल गई है, अब बीजेपी की सरकार है, बीजेपी की सरकार से आप किस तरीके की कार्रवाई की अब उम्मीद कर रहे हैं? इस हत्याकांड का किस तरीके से पर्दाफाश हो?
मैं मैं भारतीय जनता पार्टी का प्रवक्ता भी हूँ हरियाणा का, तो मैं इतना ही कहना चाहूंगा, सरकार बदली है, निश्चित तौर पे राजस्थान के अंदर गुंडे तत्वों को जवाब देना चाहिए। गुंडे तत्वों को, गुंडागर्दी को राजस्थान से समाप्त करना चाहिए और भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी। नरेंद्र भाई मोदी की गारंटी है गुंडागर्दी, बेटियों की सुरक्षा और गुंडागर्दी को समाप्त करने का काम भी नरेंद्र मोदी की जो भी सरकार यहाँ पर जो भी मुख्यमंत्री होंगे बनेंगे और वो करेंगे।
जी बहुत बहुत शुक्रिया suraj pal ammu जी हमसे बातचीत करने के लिए। और इस वक्त जाहिर सी बात है आपकी आंखें नम हैं क्योंकि आप निजी तौर पर भी उन्हें यहाँ पर जानते थे और जिनके बेहद करीब रहते हैं। तो ऐसे में जो निर्मम हत्या यहाँ पर आप भी कह रहे हैं, दिन दहाड़े जो हत्या यहाँ पर की गई है, फिलहाल एक्शन मोड पर आ, पुलिस प्रशासन नजर आ रहा है, विशेष टीमें गठित की गई है, जयपुर में नाकेबंदी की गई है। ये अपडेट आप तक हम पहुंचा रहे हैं। सी सी टी वी फुटेज भी सामने आ गया है, गैंगस्टर rohit godara का वो सोशल मीडिया पर पोस्ट भी सामने आ गया जिसमें उसने इस हत्याकांड की जिम्मेदारी ये भी यहाँ पर ले ली। हमारे।